Akashvani Adilabad 100.2 FM మనసు నిండా.
आकाशवाणी आदिलाबाद के श्रोताओं को सादर नमस्कार। हम शासकीय महाविद्यालय आदिलाबाद के छात्र मतदान के महत्व तथा आवश्यकता के संदर्भ में अपने विचार प्रस्तुत करने जा रहे हैं। विद्यार्थियों के नाम इस प्रकार है: गायकवाड़ गीतांजलि, केंद्रीय ओमकार, इंगड़े पांडुरंग, अर्जुने अखिलेश्वरी, पडुलकर नंदिनी, पेटकुले ऐश्वर्या, गेडाम करुणा, शाहने अजय। मैं गायकवाड़ गीतांजलि भारतीय लोकतंत्र की चुनाव प्रक्रिया के संदर्भ में बताने जा रही हूँ। भारतीय लोकतंत्र में चुनाव प्रक्रिया के अलग अलग स्तर है, लेकिन मुख्य तौर पर संविधान में पूरे देश के लिए एक लोकसभा तथा पृथक पृथक राज्यों के लिए अलग विधानसभा का प्रावधान है। भारतीय संविधान के भाग पंद्रह में अनुच्छेद 324 से अनुच्छेद तीन सौ उनतीस तक निर्वाचन की व्याख्या की गई है। अनुच्छेद 324 निर्वाचन का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण का निर्वाचन आयोग में निहित होना बताता है। संविधान ने अनुच्छेद 324 में ही निर्वाचन आयोग को चुनाव संपन्न करने की जिम्मेदारी दी है। उन्नीस सौ नवासी तक निर्वाचन आयोग केवल एक सदस्यीय संगठन था, लेकिन 16 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को एक राष्ट्रपति अधिसूचना के द्वारा दो और निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति की गई। लोकसभा की कुल संख्या पाँच सीटों में से विभिन्न राज्यों से अलग अलग संख्या में प्रतिनिधि चुने जाते हैं। इसी प्रकार अलग अलग राज्यों की विधानसभाओं के लिए अलग अलग संख्या में विधायक चुने जाते हैं। नागरीय निकाय चुनाव का प्रबंध राज्य निर्वाचन आयोग करता है, जबकि लोकसभा और विधानसभा चुनाव भारत निर्वाचन आयोग के नियंत्रण में होते हैं, जिनमें वयस्क मताधिकार प्राप्त मतदाता प्रत्यक्ष मतदान के माध्यम से सांसद एवं विधायक चुनते हैं। लोकसभा तथा विधानसभा दोनों का ही कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। इनके चुनाव के लिए सबसे पहले निर्वाचन आयोग अधिसूचना जारी करता है। अधिसूचना जारी होने के बाद संपूर्ण निर्वाचन प्रक्रिया के तीन भाग होते हैं: नामांकन, निर्वाचन तथा मतगणना। निर्वाचन की अधिसूचना जारी होने के बाद नामांकन पत्रों को दाखिल करने के लिए सात दिनों का समय मिलता है। उसके बाद एक दिन उनकी जांच पड़ताल के लिए रखा जाता है। इसमें अनन्य कारणों से नामांकन पत्र रद्द भी हो सकते हैं। तत्पश्चात दो दिन नाम वापसी के लिए दिए जाते हैं, ताकि जिन्हें चुनाव नहीं लड़ना है वे आवश्यक विचार विनिमय के बाद अपने नामांकन पत्र वापस ले सके। उन्नीस सौ तिरानवे के विधानसभा चुनावों तथा उन्नीस सौ छियानवे के लोकसभा चुनावों के लिए विशिष्ट कारणों से चार चार दिनों का समय दिया गया था, परंतु सामान्यतः यह कार्य दो दिनों में संपन्न करने का प्रयास किया जाता है। कभी कभार किसी क्षेत्र में पुनः मतदान की स्थिति पैदा होने पर उनके लिए अलग से दिन तय किया जाता है।
मतदान के लिए तय किए गए मतदान केंद्रों में मतदान का समय सामान्यतः सुबह सात बजे से साय पाँच बजे तक रखा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आने के बाद मतगणना के लिए सामान्यतः एक दिन का समय रखा जाता है। मतगणना लगातार चलती है तथा इसके लिए विशिष्ट मतगणना केंद्र तय किए जाते हैं, जिनमें मतदान केंद्रों के समान ही अनाधिकृत व्यक्तियों का प्रवेश वर्जित रहता है। सभी प्रत्याशियों, उनके प्रतिनिधियों तथा पत्रकारों आदि के लिए निर्वाचन अधिकारियों द्वारा प्रवेश पत्र जारी किए जाते हैं। वर्तमान में निर्वाचन क्षेत्रानुसार मतगणना की जाती है तथा उसके लिए उसके सभी मतदान केंद्रों के मत की गणना कर परिणाम घोषित किया जाता है। परिणाम के अनुसार जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है, वह केंद्र या राज्य में अपनी सरकार का गठन करता है। भारत में वोट डालने की कोई कानूनी बाध्यता नहीं है और यह नागरिकों का अधिकार है, कर्तव्य है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति एवं राज्यसभा सदस्यों के चुनाव प्रत्यक्ष न होकर अप्रत्यक्ष रूप से होते हैं। इन्हें जनता द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधि चुनते हैं। चुनाव के वक्त पूरी प्रशासनिक मशीनरी चुनाव आयोग के नियंत्रण में कार्य करती है। चुनाव की घोषणा होने के पश्चात आचार संहिता लागू हो जाती है और हर राजनीतिक दल उसके कार्यकर्ता और उम्मीदवार को इसका पालन करना होता है। मतदान के महत्व पर अब ओमकार केंद्र एक कविता सुनाएंगे।
आया चुनाव का यह त्योहार देखिए, जनतंत्र की जमीन को गुलजार देखिए। बूढ़े बुजुर्ग चल पड़े मतदान केंद्र पर, युवा के हौसलों में बेशुमार देखिए। माँ बहनों को जज्बात में दिखती कमी नहीं, डालेंगे वोट जमकर इस बार देखिए। पीछे ना रहो आप भी, बढ़कर के वोट दे, आप ही चुनेंगे देश का सरकार देखिए।
अब इंगड़े पांडुरंग मताधिकार के बारे में बताएंगे।
राज्य की नागरिकों को देश के संविधान द्वारा प्रदत्त सरकार चलाने के हेतु अपने प्रतिनिधि निर्वाचन करने के अधिकार को मताधिकार कहते हैं। जनतांत्रिक प्रणाली में इसका बहुत महत्व होता है। लोकतंत्र की नींव मत अधिकार पर ही रखी जाती है। इस प्रणाली पर आधारित समाज व शासन की स्थापना के लिए आवश्यक है कि प्रत्येक वयस्क नागरिक को बिना किसी भेदभाव के मत का अधिकार दिया जाए। जिस देश में जितने ही अधिक नागरिकों को मत अधिकार प्राप्त रहता है, उस देश को उतनी ही अधिक जनतांत्रिक समझा जाता है। इस प्रकार हमारा देश हम संसार के जनतांत्रिक देशों में सबसे बड़ा है, क्योंकि हमारे यहाँ मत अधिकार प्राप्त नागरिकों की संख्या विश्व में सबसे बड़ी है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 326 एक सार्वभौमिक वयस्क मत अधिकार को निर्वाचित सरकार के सभी स्तरों के चुनाव के आधार के रूप में परिभाषित करता है।
सार्वजनिक मत अधिकार से तात्पर्य यह है कि जो 18 वर्ष और उससे अधिक उम्र के हैं, उनकी जाति या शिक्षा या धर्म, रंग, प्रजाति और आर्थिक परिस्थितियों के बावजूद वह वोट देने के लिए स्वतंत्र है।
आगे अर्जुन अखिलेश्वरी एक कविता सुनाएगी।
अपनी ताकत को पहचान, चलो करें हम सब मतदान। विश्व में सबसे हो आगे अपना भारत देश महान। भेदभाव को छोड़ चले, सबसे रिश्ता जोड़ चले। वक्त जागरण की आई, तंद्रा अपनी तोड़ चले। कदम वहीं पे बढ़े जहाँ लोकतंत्र को हो सम्मान। अपनी ताकत को पहचान, चलो करें हम सब मतदान। भारत भाग्य विधाता है, हम युग के निर्माता है। हमसे ही यह तंत्र चले, हम मालिक मतदाता है। हमको है देश पे गौरव, हमको है खुद पे अभिमान। अपनी ताकत को पहचान, चलो करें हम सब मतदान।
भारत में मतदान का महत्व पर नंदिनी अपने विचार रखेगी।
मतदान लोकतंत्र की आधारशिला है और भारत के राजनीतिक परिदृश्य को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह नागरिकों को अपने प्रतिनिधियों को चुनने और निर्णय लेने की प्रक्रिया में भाग लेने के अधिकार का प्रयोग करने की अनुमति देता है। मतदान के माध्यम से व्यक्तियों के पास अपने निर्वाचित अधिकारियों को उनके कार्यों और नीतियों के लिए जवाबदेह बनाने की शक्ति होती है। मतदान एक निष्पक्ष और पारदर्शी चुनावी प्रक्रिया सुनिश्चित करता है, सामाजिक और राजनीतिक समानता को बढ़ावा देता है। यह एक ऐसी सरकार स्थापित करने में मदद करता है जो लोगों की इच्छा और आकांक्षाओं को प्रतिबिंबित करती है। मतदान करके नागरिकों को विभिन्न मुद्दों पर अपनी राय व्यक्त करने और राष्ट्र के विकास में योगदान देने का अवसर मिलता है। मतदान समाज के हाशिए पर मौजूद वर्गों को सशक्त बनाता है, जिससे उन्हें उन मामलों में अपनी बात कहने का अधिकार मिलता है जो अब उनके जीवन को प्रभावित करते हैं। यह एक जिम्मेदार और उत्तरदायी सरकार के विकास को बढ़ावा देता है, क्योंकि निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा अपने मतदाताओं की चिंताओं को दूर करने की अधिक संभावना होती है। उच्च मतदान प्रतिशत लोकतांत्रिक प्रणाली की वैधता और विश्वसनीयता को मजबूत करता है। मतदान न केवल एक अधिकार है, बल्कि एक नागरिक कर्तव्य भी है और इसका प्रयोग करके व्यक्ति लोकतांत्रिक प्रक्रिया में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं और देश की समग्र प्रगति में योगदान देते हैं।
आगे मतदान जागरूकता पर ऐश्वर्या पेटकुड़े एक कविता सुनाएगी।
जागरूक होकर करो मतदाता मतदान, राजधर्म निर्वाह को करिए ये शुभदान। सब कामों को छोड़कर करना है यह काम, एक दिवस मतदान का बाकी दिन आराम। सही करो मतदान तो हो उत्तम सरकार, मन का प्रत्याशी चुनो मत देकर हर बार। डरो नहीं झिझको नहीं हर प्रशासन संग, अच्छा प्रत्याशी चुनो लोकतंत्र के अंग। सब आलस को त्यागिए चलो बूथ पर आज, निर्भय हो मतदान कर लोकतंत्र के काज। मन से जो मतदान हो हो अच्छी सरकार, कर चुनाव सरकार का सुख से जीवन सार। पहचान पत्र साथ ले जाने देना वोट, आना नहीं लोग लोभ में भयदान या नोट। ईवीएम मशीन से करना है मतदान, यह अपना अधिकार है इसको सबले जान। सबको प्रेरित कर चलो करना है मतदान। मत के बल सरकार है लोकतंत्र की शान, निष्पक्ष मतदान से हो चुनाव हर बार। अच्छे नेता जीत कर बने भली सरकार।
भारत में कौन मतदान कर सकता है, इस विषय पर चर्चा करेगी गेडाम करुणा।
भारत में वोट देने का अधिकार उन सभी नागरिकों को दिया जाता है जो कुछ मानदंडों को पूरा करते हैं। भारत में कौन मतदान कर सकता है, इसका एक सिंहावलोकन यहाँ दिया गया है। पहला, नागरिकता। केवल भारतीय नागरिक ही चुनाव में मतदान करने के पात्र है। विदेशी नागरिकों को और अनिवासी भारतीयों एनआरआई सहित गैर नागरिकों को मतदान करने की अनुमति नहीं है। दूसरा, आयु आवश्यकता। भारत में मतदान करने की न्यूनतम आयु 18 वर्ष है। कोई भी नागरिक जो इस आयु तक पहुंच गया है या चुनाव आयोग द्वारा निर्दिष्ट योग्यता तिथि पर या उससे पहले पहुंच जाएगा, वह मतदान करने के लिए पात्र है। तीसरा, मतदाता सूची। मतदान करने के योग्य होने के लिए नागरिकों को अपने संबंधित निर्वाचन क्षेत्रों की मतदाता सूची में अपना नाम शामिल करना होगा। चुनाव आयोग समय-समय पर इन नामावलियों को तैयार और अद्यतन करता है। चौथा, निवास। व्यक्तियों को उस निर्वाचन क्षेत्र का निवासी होना चाहिए जहां वे मतदान करना चाहते हैं। उनके पास उस निर्वाचन क्षेत्र में एक स्थायी पता या कम से कम छः महीनों का अस्थायी निवास होना चाहिए। पांचवा, मानसिक सुदृढ़ता। मतदान करने के लिए व्यक्तियों को मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए और वह निर्णय लेने में सक्षम होना चाहिए। छठवां, अयोग्यता। कुछ परिस्थितियां हैं जो किसी व्यक्ति को मतदान करने से अयोग्य ठहरा सकती है, जैसे मानसिक रूप से अस्वस्थ होना, आपराधिक अपराधों के कारण कानून द्वारा अयोग्य ठहराया जाना या दिवालिया घोषित किया जाना।
आगे अजय शाह ने वोट के महत्व पर एक कविता सुनाएंगे।
वोट डालने चलो रे साथी, लोकतंत्र के बनो बाराती। एक वोट से करो बदलाव, नेताजी के बदलो हाव भाव। सही उम्मीदवार का करो चुनाव, बेईमानों को मत दो भाव। आपका वोट है आपकी ताकत, लोकतंत्र की है लागत। सुबह सवेरे वोट दे आओ, वोटर आईडी संग ले जाओ। उस इंसान का करो चुनाव जो पार लगाए देश की नाव। मतदान के दिन घर मत रहना, वरना पाँच साल पड़ेगा सहना। धन्यवाद।
चुनाव का पर्व देश का गर्व।
Akashvani Adilabad 100.2 FM మనస్సు నిండా.